Hello everyone, welcome back to my channel, I hope you are doing good So friends, आज मैं चम्पा यानी प्लुमेरिया को कटिंग से कैसे ग्रोग करें वो बताने वाला हूँ Friends, अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें चलिए friends, शुरू करते हैं Friends, मैंने ये चम्पा के पौधे की कटिंग हमारे घर के नस्दीक पेड की कटिंग हो रही थी, वह से मैं लेकर आया हूँ Friends, अगर आप जब भी चम्पा की कटिंग लगा है, तब अच्छी हल्दी कटिंग लाना, जिससे की कटिंग हमारी अच्छी तरीके से लग जाए मैं यहाँ पे नोड एडिया के नीचे कट लगा दूँगा उसके लिए मैं सबसे पहले मेरे कटर को सैनिटाइजर से सैनिटाइज कर दूँगा जिससे की हमारी कटिंग में फंगल इंफेक्शन ना लगे Friends, मैंने यहाँ पे कटिंग के नीचे एक तीर्चा कट लगा दिया है आप देख सकते हो कि इसमें से दूज जैसा कुछ लिक्विड गिर रहा है Friends, जब भी हम चंपा की कटिंग लगाते हैं तब उसे हमें तूरंच ही दूसरी कटिंग की तरह नहीं लगा सकते क्योंकि ऐसा करेंगे तो हमारी कटिंग में फंगस लग जाएगी और हमारी कटिंग मर जाएगी अब मैं इसके कुछ पत्ते को निकाल लूँगा और मैं इस कटिंग को तीन दिन के लिए किसी च्छाव में रख दूँगा जिससे कि उसका नीचे वाला भाग सुक जाए फ्रेंट्स तीन दिन बाद आप देख सकते हो कि मेरे चंपागी कटिंग अच्छी तरीके से सुक गई है मैं यहाँ मेरी कटिंग को नौर्मर गार्डेंट सॉयल में ग्रो करने वाला हूँ उसके लिए मैंने ग्रो बेग में सॉयल भरके रखी है मैं यहाँ पर रूटिंग होर्मोन के लिए दालचीनी पाउडर यानी सीरेबन पाउडर का व्रूस करने वाला हूँ सबसे पहले मैं उसके नीचे थोड़ा पाउडर लगा दूँगा बाइद में नीचे डालचीनी पाउडर लगाने के बाद उसको मिट्टी में लगा लूँगा अब खुछी दिनों में हमारी कटिंग अच्छी तरीके से लग जाएगी फ्रेंड्स यह चमपा का पौद्धा मैंने कटिंग से लगाया था ये करीब 68 मैंने पूराना पौद्धा है पौद्धा नीचशी टूछा लगा दौद्धा जिसकता है झाली खीम् से लगा एंडर लगाँ